बच्चों, आज हम अपने BST के नए चैप्टर को शुरुवात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि हमें इस चैप्टर में क्या सीखने को मिलेगा जिसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं आज के इस चैप्टर का नाम है व्यावसायका सामाजिक उत्तदाइत्व एवं व्यावसायक नीदी शास्त्र जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं Social Responsibility of Business and Business Ethics देखे इस अध्याय में हम दो चीजों के बारे में अचार्चा करेंगे पहली होगी कि Social Responsibility of Business क्या है और यह Business Ethics होता क्या है तो हम शुरुवात करेंगे Social Responsibility होती क्या है उसको समझने से और उसके पश्चात हम जाएंगे Business की ओर Social Responsibility अगर हम अपने रोजमर्रा की जीवन में देखें तो हम हमारा एक अपना जो है Social Responsibility है As a human being यह हम एक कह सकते हैं हम मनुश्य हैं और समाज के प्रती हमारा कोई न कोई एक Responsibility है या उत्तरदाईत्व है समाज में ऐसे कई प्रकार के लोग पाय जाते हैं जिनें help यानि मदद की आवशक्ता होती है तो हम इन अलग अलग तरह के लोगों को यह हम कह सकते हैं अलग अलग स्टेटिस के लोगों को जैसे कि हमारा समाज जो है कई भागों में बटा हुआ है जिसमें हम इस तरीके से कह सकते हैं कि high class के लोग रहते हैं फिर इसके बाद middle class के लोग रहते हैं फिर इसके बाद small class के लोग रहते हैं तो बेसिकली जिन लोगों को मदद की जरूरत है वो हैं मिडल क्लास और लोग क्लास के लोग अगर हम देखें तो as a human being या एक इंसान के तौर पर हम इन लोगों की किस तरह के से मदद कर सकते हैं या हमारा उनके प्रती क्या responsibility है या हमारी society के प्रती हमारी क्या responsibility है तो social responsibility एक ऐसा important शब्द है एक व्यवसाय को चलाने के लिए जिसके बिना व्यवसाय की कलपना भी नहीं की जा सकती अगर आप बिना social responsibility के किसी व्यवसाय को चलाने की कोशिश करेंगे तो traditional way में जो पहले एक व्यवसाय करने का तरीका होता था उस तरीके से देखेंगे तो इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा किन्तु अगर आज के modern तरीके को हम देखेंगे तो यहाँ modern तरीके से अगर किसी को व्यवसाय करना है या अपना business बढ़ाना है तो वहाँ पर social responsibility को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है अब सबसे बड़ी बात यह है कि social responsibility है क्या हम एक इनसान के तौर पर अपने society यानि समाज को क्या दे रहे हैं हमारी क्या क्या responsibilities हैं एक समाज के तौर पर हम उसे बहुत कुछ दे सकते हैं समाज में रह रहे विभिन्य विक्तियों की और ऐसे कई चीजे हैं जिनको हम करके समाज की मदद कर सकते हैं जैसे कि हम सके देखते हैं कि हम जब घर में रहते हैं तो बहुत से लोग, क्योंकि एक आदत होती है कि कचरा अपने घर का दूसरे की घर में फेक दिया, तो यह एक गलत तरीका है हम उसे dust mean में डाल कर जब नगर निगम की गाड़ी आती है तो उसमें हम fake सकते हैं यह हमारी social responsibility है कि हम दूसरे के घर में कच्रा या घर के सामने कच्रा ना करें यह एक छोटा सा उदारण था अगर इसी को हम business के लिए जाएं और व्यवसाय के तौर पर यूज करें तो एक व्यवसाय को किस तरीके के social responsibility यानि सामाजिक उत्तरदाईत्व निभाने पड़ते हैं वो समझना बहुत ज़रूरी है अभी तक हमने business studies में जितना भी अध्यान किया है उसमें हमने अच्छे से व्यवसाय क्या है वह समझ लिया है आए हम व्यवसाय के निमित से किस प्रकार हम जो हैं एक सामाजिक उत्तरदाईत्व को पूरा कर सकते हैं यह देखना बहुत सरूरी है अब एक व्यवसाय से कई तरह के लोग जुड़े होते हैं सबसे पहले जो जुड़ा होता है वो होता है कर्मचारी और व्यवसाय स्वयम ठीक है उसके बाद आते हैं पूरती करता फिर उसके बाद आते हैं प्रतियोगी और सबसे उच्छ स्थान जिसको दिया गया है उसे हम कहते हैं कस्टमर यानि उप्भोगता और उसके बाद आता है सरकार तो यह इतने सारे लोग अलग अलग तरह की जो लोग हैं आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं जो मैंने एक सरकल की माध्यम से समझाने की कोशिश की है कि कौन कौन से लोग जो हैं इस व्यवसाय के सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी से यानि समाजिक उत्तरदाइत्व से जुड़ हैं या फिर किसी भी बिजनस का किन किन लोगों के लिए एक सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी है आई हम एक एक करके जानेंगे कि हम किस तरीके से जो है शौट में इन लोगों से जुड़े हूं क्योंकि विस्तरत में हम इसके बारे में चर्चा पार्ठ में आगे चलकर करेंग तो अगर उब्भोक्ता जोहें संतुष्ट नहीं है तो विवसाय अपने आप नहीं चलेगा उसको सही कीमत पर सही वस्तू या उधपात देना ही वियर्वसाइव का सबसे पहला कारे होता है यह वियर्वसाइव का होता है हम कह सकते हैं फिर बात आती है कि करमचारी एक करमचारी जो है उसको एक अच्छा working environment देना working environment मतलब जहां वो काम कर रहा है उसके लिए एक अच्छा अनुकूल वातावरण देना उसको सही समय पर उसका वीत्तन देना और उससे जुड़े होई कई ऐसे कारे होते हैं जिसे उसको एक स्वस्थ माहौल देना और उसमें एक साटिस्फाक्शन का लेवल बनाए रखना ये एक महत्वपूर्ण काम होता है व्यवसाई का जो इस कर्मचारी के प्रति उसका उत्यरदाई होता है आगे हम बढ़ेंगे फिर बात आती है पूर्ती करता की पूर्ती करता की किस तरकी से क्योंकि ये वो लोग होते हैं जो suppliers इंगलिश में हम कहते हैं हमें क्या करते हैं हमारे या व्यवसाई को जिन वस्तूओं की आवशक्ता होती है जैसे की मश्रियें हो सकती है कच्छा माल हो सकता है इसी कई चीज़े हैं जिसके लिए इन पूर्ती करताओं की आवशक्ता होती है तो ये वो पूर्ती करता होते हैं जिनको हमें समय समय पर प्रिमिंट करना चाहिए और भी ऐसी कई जूड़ी चीजें हैं अगर लाभार्जन हो रहा है तो किस तरीके से इन में वो डिस्टिबूशन होना चाहिए वो भी देखने वाली बात है फिर व्यवसाई स्वयम आता है क्योंकि व्यवसाई जो है वो व् उसके बाद हम प्रतियोगियों के बारे में सोचेंगे जैसे कि आप जानते हैं कि आज के वातावरण में जो गलाकाट प्रतियोगिता आगे बढ़ती चली जा रही है लेकिन यह जो गलाकाट प्रतियोगिता है इसको सुगम तरीके से सही तरीके से एक उचित माध्यम को ल जा सकता है आगे एक और बिंदू हमने चर्चा किया था कि जो अंतिम बिंदू था वो था हमारा सरकार अब सरकार के प्रति हमारी क्या उत्तरदाईत्व हैं सरकार के प्रति जो हमारे उत्तरदाईत्व हैं वह टैक्स पे करना सबसे इंपोर्टेंट जो होता है और टैक्स पे सुष्ण, आगे बढ़ते हैं और कुछ परिभाहशा को जानते हैं और समस्जते हैं और उसे सामाजिक उत्तरदाईत्व को अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यहाँ पे एक परिभाशा दी गई है जो की अंतराश्रे सेमिनार न्यू देली के द्वारा दी गई है और यह जो परिभाशा है सुर उनिस सो पच्छपन में दी गई है इसके इनुसार व्यवसाय के सामाजिक उत्तरदाईत्व का अर्थ ग्रह को कर्मचारियों उत्तरादिकारियों और समाज के प्रती उत्तरदाईतों से है एक और परिभाशा देखते हैं उस परिभाशा के नुसार HR 52 वियवसाय के सामाजिक उत्तरदाईत्व का अभिप्रा है उन नीतियों का अनुसरन करने उन निर्णयों को लेने उन कारियों को करने से हैं जो हमारे समाज के लक्षों तो मूलियों की दृष्टी से वांचनी हैं अगर हम इसका एक निश्कर्ष निकालें तो वियवसाय का एक सामाजिक उत्तरदाईत्व जो होता है वो वियवसाय से जुड़े हुए विभिन उनके अंगों के लिए होता है जितने अलग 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 लोग उनसे जुड़े हुए हैं जिन भी कारणों से जुड़े हुए है उन सभी के प्रती उसका एक उत्तरदाई तो होता है जैसे कि हमने इसके पहले आपको एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन दिया उसमें एक छोटी सी जानकारी आपको मिली है और जो सामाजिक उत्तरदाईत्व होता है व्यावसाय का लावारजन के साथ साथ समाज की जुड़े हुए विविन अंगों की आवर्शक्ताओं को पूरा करना और उनके प्रती अपने उत्तरदाईत्व का निर्वहन करना ये सबसे महतोपूर्ण बात होती है इसमें आए हम इसे और डीटेल में जानने की कोशिश करते हैं आए हम आगे बढ़ते हैं और व्यावसाय के सामाजिक उत्तरदाईत्व की अवधारना की लक्षन और उनकी कुछ विशेष्टाओं को जानने की कोशिश करते हैं जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ऐसे बहुत सा नीजी एवं सार्वनिक दोनों प्रकार के व्यावसाय पर लागू होना बिल्कुल सही बात है जो यह सामाजिक उत्तरदाईत्व की बात होती है यह न केवर सार्वनिक बलकि जो है नीजी व्यावसाय पर भी लागू होती है क्योंकि व्यावसाय तो दोनों ही है और उत्तर सभाधन कहते है वह कहां से लेता है वह समासे ही लेता है क्योंकि व्yakti जब व्यवसाय प्रारशनिक हो तो चाहिए वो नीजी व्यवसाई हो या सारजनी दोनों ही प्रकार के व्यवसाई अपने व्यवसाई को प्रारम करने से लेकर के उसको अच्छे तरीके से चलाने तक के लिए समाज से ही कुछ न कुछ ले रहें तो उन दोनों का दाईतव बनता है कि वो वापस में समाज को कुछ न कुछ दे आप लोगों ने कई उदारण देखे होंगे कि बहुत बड़े बड़े बिजनसमेन क्या करते हैं ट्रस्ट के नाम पर बहुत सारा दान करते हैं बहुत बड़े बड़े स्कूल से लाते हैं जिनें कम फीस पर वो बच्चों को क्या करते हैं एड्मिशन देते हैं और साथ ही सा उनको education भी देते हैं और ऐसे कई NGOs को वो run करते हैं जहां पर ऐसे गरीब परिवार की लोगों या जिनके पास रोजगार नहीं है उन लोगों को रोजगार प्रदान करने की कोशिश करते हैं तो ये दोनों ही व्यवसाई हैं क्योंकि समाज से ही सब कुछ ले रहे हैं तो समाज को ही उनको वापस करना है तो चाहें वो नीजी व्यवसाई हो या चाहें सारवजनिक व्यवसाई दूसरे बिंदो के और चलते हैं, दूसरा बिंदो कहता है कि विक्तिकत एवं सामाजिक हीतों में सामंजेस रखना, बिल्कुल हम जब व्यवसाई कर रहे हैं, तो हमारा जो मुख्य उद्देश है वो यही है, कि हम जो हैं लाब आरजन करें, ठीक है, यहां आमने अपने हित क के बारे में सोचा, यह गलत नहीं किसी बित्तिरगी से, एक व्यवसाई अगर अपने हित के बारे में सोचता है, तो यह गलत नहीं है, बिल्कुल वो हित नहीं कमाएगा, वो लाब नहीं कमाएगा, तो उसका व्यवसाई आगे कैसे बढ़ेगा, है कि नहीं, लेकिन अगर वो यही काम इस तरीके से करे कि सामाजिक हितों को दर किनार कर दे या उस की उपेख्षा कर दे या उसको अंधेका कर दे अगर हम सिंपल वोट्स में कहें तो इन चीजों को करके अपने हित के बारे में सिर्फ सोचे तो ये चीज गलत हो जाएगी तो जैसे कि दूसरा बिंदू कहरा है कि व्यक्तिकत हित को भी ध्यान देना है और दूसरा सामाजिक हित को भी ध्यान देना है और उसके बाद ही इन दोनों के भी सामंजे से सापित करके फिर व्यवसाय को आगे बढ़ाना है तीसरा बिंदू है सामुहिक एवं सामाजिक संस्था का भी यही उत्तदाइत होता है कि वो लोगों को रोजगार प्रदान करें साथ साथ ऐसे कही कारे करें जिससे की लोगों को उसका अलग अलग रूप से फाइदा मिले चौथा बिंदू कहता है द्वी मारगी प्रक्रिया यह एक द्वी मारगी प्रक्रिया है क्योंकि हम क्या है किसी को व्यवसाय को प्रारंब करने के लिए हम समाज से ही सारे संसाधनों को ले रहें तो यह एक मार्ग हो गया तो हमें समाज को ही वापस करना है समाज में रहने वाले लोगों को हम क्या करना है मदद करनी है उनकी उनकी कुछ ऐसी आवशक्ताएं हैं जो पूरी नहीं हो पा रही है तो हमें उनके पूरी करनी है हमें उनके कुछ ऐसे संसादन देनी है उनकी कुछ ऐसी अवशक्ताओं को पूरा करना है जो की नहीं हो पारी है जैसे कि एक अच्छा हॉस्पिटल बनवा दिया छोटे छोटे स्कूल्स उपन कर दिये जिसमें कम फीज पर बच्चों को अच्छा इज्वकेशन मिल जाएगा एक ट्रस्ट ने किसी एंजियो को उप जीवन मिले वृद दाश्रम खुलवा दिये जहां पर वृद जो कि अभी तक इधर उदर बिना किसी आश्याने के घूम रहते उनको एक बराबर आश्याना मिला खाने के लिए भरपूर और सेहत मंद भोजन मिला एक अच्छा वाता परण मिला जहां वो सारे एक साथ परजमें कई अच्छाईयां हैं कुछ बुराईयां भी हैं तो उन सभी चीजों को लेकर चलना है तो उन सभी चीजों को लेकर करके एक व्यवसाई को अपने उत्तादाइतों का निर्वान करना जैसे कि मैंने कई एक्जैम्पल या कई उदारन दिये हॉस्पिटल खुलव इंजीएस चलाना उसी तरीके से वरिध्धाश्रम चलाना ऐसे कई कारे जो के एक व्यवसाई को करना चाहिए है अन्य हम क्हे सकते है कि द्वीवल कई क्या है क्योंकि समाज से ही हम ले रहे हैं और समाज को ही हमें उसका कुछ भाग व्यविसाय से अर्जन किये गए लाब से कुछ भाग हमें क्या करना है उन्हें वापस करना है पांचवा बिंदु कहता है विभिन पक्षकारों का सरवांगिन विकास इस बिंदु में हमने जो के बारे में आपे दिए जैसे कि उभोगता हुए, कर्मचाराई हुए, 스अ कार्ति फर्थी Tree पूर्ति कर्ता हुए, इन सभी सफलता की धूटारी किस सरीके से हुआता है मैंने वहुत्य चोटे से में आपको समझाया था अगे बढ़ते हैं फिर देखते हैं इसका छटवा बिंदू छटवा बिंदू कहता है व्यावसाइग सफलता का आधार जो सामाजिक उत्तरदाइत्व है जो व्यावसाइग इस सामाजिक उत्तरदाइत्व का निर्वान करता है जिसकी वज़े से यह आज इतने फेमस हैं, के बल अपने उत्पात के लिए नहीं या उनकी उत्पात की क्वालिटी को लिखे लिए ही नहीं, बलकि इन्होंने ऐसे कई कारे किये समाज के लिए जिस वज़े से इनका नाम लिया जाता है, अगर आप उनके एंटरप्राइज मे या उनकी और्गनाइजिशन में संस्था में जाकर चर्चा करें, मैंने एक लेक में पढ़ा था, कि टाटा अंबानी जो संस्था चलाते हैं, या टाटा इंडेस्ट्री की बात करें, वहाँ पर जो कर्मचारी हैं, वह सबसे ज़्यादा साटिसफाइड कर्मचारी पा जात हैं, जितनी वह कर सकते हैं, एशा कारे करना जिसे की समाज में उनका एक सरवांगिन विकास हो सके हैं, समाज में लोग उनको जाने, साथ साथ समाज का भी विकास हो सके, आगे बढ़ते हैं, सात्वा जिसे सतत प्रक्रिया है अब यह जो हम बात कर रहे हैं सामा जिक उत्तरदाईत रखी यह एक बार करके रख दिया ऐसा नहीं है इसको हमें सतत कंटिनियस करना पड़ता है हम कुछ ना कुछ एक एक व्यवसाई यह व्यवसाई के तौर पर हमें यह कारे जो है निरंतर करना किसी भी स्कूल के ट्रस्टी बन जाओ किसी हॉस्पिटल के ट्रस्टी बन जाओ मतलब ट्रस्ट में वह स्कूल चल रहा है या कोई हॉस्पिटल चल रहा है जिसमें निरंतर आप कुछ ना कुछ दान धर्म कर रहे हैं जिस वजह से वहां कई ऐसे लोग हैं जिनकी मदद हम बहुत अच्छे शब्दों में कह सकते हैं तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो व्यवसाय के जो सामाजिक उत्तरदाइत हैं वो एक सत्तत प्रक्रिया की अंतरगत आते हैं आठवा बिंदू है वो कहता है कि सामाजिक शक्ति प्राप्त करने के साधन अब यह जो होते हैं सामाजिक शक्ति प्राप्त करने के साधन भी होते हैं क्योंकि जैसे कि मैंने इसके पहले कि बिंदू में कहा था कि यह व्यावसाइक सफलता का आधार बनते हैं तो बिलकुल अ आज़र की तरह काम करते हैं मतलब आपका एक वाक्य लोगों को इंफ्लुएंस करने के लिए काफी है लोगों को आपके बातों के आने के लिए और आपके साथ सहमत होने के लिए काफी है तो एक जो अच्छा व्यवसाई होता है अगर वो अपनी हीतों के साथ साथ अन्य मतलब उससे जुड़े हुए लोगों की यह सामाजिक उत्तरदाईतों का निर्वाहन करता है तो नहीं केवल वो अपना विकास करता है बलकि समाज में अपनी एक खोलम ना कर रखता है या पकड़ बना के रखता है जिसे हम परbuat आगले पिन्दों आता रहां नवीन सामाजिक तद्द आर्तिक मूल्यों की थहापना खरना इस त TB से हर एक व्यवसाईग एक अपना रोल मॉडल सापित करता है एक जो है अपने तरीके से चलाने वाला व्य. nieu स्थापित करता है जिसे वह अन्य है उनके लिए वह वियावसाइऑ एक एक उदाहरण की तरह होता हिएat कि इतना बढ़िया चल रहा है और उन्होंके जितने भी सामाजिक उत्तरदाइट हैं उनका निर्वाण कितने अच्छे तरीके से किया है उसी तरीके से जो आने वाले नए व्यवसाई हैं या जो पहले से मार्केट में व्यवसाई हैं उनको कौन-कौन से ऐसे कदम उठाने चाहिए जिनका निर्वान करना चाहिए जिससे की वे भी इस तरह के आर्थिक मूलियों या सामाजिक मूलियों में खरी उतरें और समाज के प्रती अपने जो योगदान है उसको बनाए रखें आगे हम अंतिम बिंदु की और चर्चा करते हैं जो की है अन्य लक्षन हम अन्य लक्षनों की बात करें तो ऐसे और भी कई लक्षन है जो की समाजिक उत्तर दाइत्व के लिए बहु प्राइर्ट देना है तो समाज को प्राइर्थ मिक्ता देना उसके बाद अपने लाप के बारे में सोचना है तो यह सारी चीज़ें जो आन्य लक्षनों के इंतरकत आप लिख सकते हैं जो जितने लक्षन मैंने आपको अभी तक बताए हैं उसके अलावा भी